अब हम इस पे जो है कढ़ाई करना सिखेंगे यह बारी गुलाब की कढ़ाई तो इसमें हम जो है इम्डरी के कुछ यूसफुल टिप्स भी सीखेंगे और यह सारे हमारे फ्लार्स बिल्कुल एक जैसे बने साइज में भी देखने में भी उसके लिए बहुत इंपोर्टेंट फिर हम जो होती है वह सीखेंगे और सबसे पहले मैंने यह पर देखें इने पैसे कैसे किया है कैसे हमने से स्वुझ चूर्ट के बनाया है पहले जो है फिट्रो में हमने एक एक ब्लोग चूड़ा है तो क्यूंकि आधा ही बच η इस दिर खने हमने यह तक झा फिर एक हमने तोड़ा इसे लेकिन उसमें आपको बनाने होंगे नहीं तो बहुत सा जो क्राउडिंग हो जाएगी इस पे और आप चाहे तो रोजी की डिरेक्शन देखिए एक इस तरह बनाया है दूसरे इस तरह को भी बना सकते हैं जैसे आपको ठीक लगे तो मैं यह आपको बताऊंगी कैसे हमने यह बनाना है तो देखिए सबसे पहले इसके लिए हमें एक टेपेस्टर नीडल चाहिए यह रिखिए स्वेटर सिलने वाली सुई से ज्यादा आसानी से होगा यह और एक हमें चोटी सिजल्स चाहिए और यहां पर मैंने यह चार रंगों के दावे लिए हैं फो क तो उसके लिए एक टेक्नीक मैं आपको बताऊंगी पहले देखिए एक तो हमने यह जो ब्लू नील जो होता है कपड़ों पर लगाने वाला ड्राय देखिए यह लेना है थोड़ा सा किसी पेपर पर ले सकते हैं और एक हमें यह जो है एर बड लेनी है और इसके अलावा ए जो हमने ब्लॉक है जिस ताहिसे हमसे काट लेंगे इस फ़ोड़ासा ए कहना दिए पेपर ऐसे काट लेंगे अब हमने यह निए एक पैनल लेके उसके if皮1 दना गा लेने हैं जो हमने यह बनाने हैँ ली डोजी स्वाह लग मतलवी rep Splo यह बनेंगे अभी हमने ऐसे तीन निशान थोड़े से ऐसे आर्क की शेप में लगाए और क्यूंकि इन्हें हमने यहां पर टाइ करने का भी बनाना है रिबन के लिए तो एक हम यहां पर निशान लगाएंगे तो यह चार निशान अगर यह आगे पीसे भी हो जाते हैं तो फ इस तरह से आप जो है गोल चिलाई की हैट से भी ऐसे बना सकते हैं ऐसे हैं यह सिर्फ एक रफ सा आइडिया हमें चाहिए होगा कि हमने हर बार जो है यह रोजी यहीं पर प्लेस करने हैं इसलिए अगर आप बिगिनर है तो जरूरी है अगर आप आइडिया से कर सकते हैं य लेकिन यह सबसे असान तरीका होता है अब इसे हम यहाँ पर रखेंगे बिल्कुल जैसे है हमारा ब्लॉक इस तरह से और यह जो हमने ब्लू लिया है यह इसको हम इसके उपर ऐसाए लगादेंगे तो इस तरह से निशान आ गए अब आप अराप आराम से जो है इसे यहां बिदेंगे सबसेफ़्न हम यह लैंगे और इस फोउन शुरूcript पाम इससे बनहां चैकिजन पर 12 ब्सक्रत करेंगे अब इसी पॉइंट में निकाल लेंगे फिर एक वर इसी पॉइंट से इंसर्ट करेंगे यहां से निकालेंगे और इस पांच बार दागाल पिटेंगे तो यह रिखिए हमने यह जो इसका मिडल पांट है यानि यह जो बीच वाली पैटल है यह बना लिए अब यहां से हम इस पॉइंट पर आ जाएंगे और इसका भी मिडल पॉइंट ऐसे ही बना लेंगे हुआ है एकु दो चार बार अड़ा गमाएंगेłeं यांपर तो हमने दथी थोड़ी से बड़ा बनेगा रोज तो इसकी हमने तीन पास्ट सलथ जला नहीं हैéo – पैटल सैंगी भायके saAPU अब यह इस थरफ चो यहे पांच बडाएंगेR One 01, 02, 04,05 ,proof ऐसे करेंगे फ्र इसी पॉइंट में और यहां से निकाल लेंगे ऐसे और इसी पॉइंट में डाल यहां से निकाल लेंगे यूँ और इस बार हमने 6 बार धागा गुमारा है एक यहां से भी से थोड़ा से कीज़ कर दो तीन चार पांच शे तो यह चार पांच पर यह वादी जो है वो छे तो थोड़ी बड़ी पैटल यह बन जाएगी इस तरह से फिर से इसी पॉइंट में नीडल इंसर्ट करेंगे और जो नेक्स्ट वाला है हमारा फ्लार यह इसकी बीच में फिर से हमने दो बनानी है लेकिन पीछे से ध्यान देए धागा जादा नहीं किछना चाहिए इस तरह से अब फिर यहां पर तो यह फिर से यह बनाई थी वैसे बना लेते हैं तो देखिए हमने इस तरह भी बना ली और इसे अब धागे को बैक साइड़ ले जाके यहां से क्योंकि हमने यह जो इस प्लार में इतना ही यूज होना है डापिंग तो यहां पर इसे हम इस तरह से टक करके और फिर कात लेंगे थोड़ा इसे सिक्योर कर ले इसमें से हम पहले ऐसे निकालेंगे जहां से देखिएगा एक छोटा स्टिच लेंगे इतना और चार बर हम इस धागे को रैप करेंगे वन टू ट्री फोर फोर ताइमस अब इसे ऐसे थम के हैट से प्रेस करके और फिर खिंचेंगे ताकि यह खराबना हो यह देखिए अब दूसरा स्टिच लेना है धियान से जहां पर हमारा यह खतम हो रहा हो वहां से हम नीडल इंसर्ट करेंगे और यह जो हमने स्टिच लिया है किसको अंगर निच फिर इस दाग को यहां से खीने लेंगे और आके हमने इसी पैटल से जूड़ते हुए एक स्टिच यहां तक निकाल लेना है जहां तक यह है धागा यहां तक ऐसे अब इस बार हमने यहां पर पांच बार धागा रैप करना है वन टू थी फोर फाइव फाइव टाइब किया और फिर इसे खिंच लेंगे ऐसे तो ऐसे हमारे यह दो स्टिच बने होपिए आपको लेली वीजिबल होगा यह देखिए अब फिर यहां से हम इसी पॉइंट से जो है निजल डालेंगे इंसर्ट करेंगे और इसके बीस में से निकाल लेंगे तो हमेशा हमने स्टिच के आधे में से इस तरह से निकालनी है और फिर जितने लेंद्ध का हम यह ले रहे हैं स्टिच इतने ही लेंद्ध का यह इससे थोड़ा सा बढ़ा ले लेंगे और फिर हम यहां पर आज बार इस तरह से रैप कर लेंगे फाइव टा और ऐसे रहा लेएं इसे और आझे हमने के चारो तरफ बना लेना है तो हमने ये रखिए ये 5 पेटल वना ली यह पें पांच और एक हमवाली किरके फिल करने के लिए को एक हस्ट के यहां से निकाला और जो है फास्ट वाले किरें है पिछछ प्रूब और इस तरह से हमारे यह जो एक फ्लार है छोटा वाला यह कम्पीट हो जाए है अब नीदल इंसर्ट करेंगे पीछे की साइड से ऐसे इसे यहां पर एक बार थोड़ा सा शिक्यूर करेंगे तक यह निकले ना और दावा काटेंगे नहीं इसी को हम ऐसे आगे ले जाएंगे यह जो इस बीच वाली पैटल है यह जो है यह फ्लार यह थोड़ा सा बड़ा बनेगा तो इसके लिए हमने पहले लेनी है पैटल जो है 5 बार हमने पहले दावा गुमाना है है 1 2 3 4 5 पांच वा दावा हम ओलो आप ऐसे दावाक जाए से खीचेंगे इसी पॉइं में से फिर से निडल इंसर्ट करेंगे और यह देखी यह से बीतमें से निपा लेंगे एस बार हम ने स्टिचिनमें कि निच्छी थोड़े से चोटे लेने हैं लेकिन जो हम यह गुमाएंगे यह जादा बार गुमाएंगे यानि अग छे बार हमने गुमाना है six times one two three four five six stitch की लेंथ हमने उतनी ही रखनी है जितनी हम यहां पर ले थी लेकिन जो हमने यह गुमाना है था का वो छे बार गुमाना है यह दिखें अब फिर से जहां पर यह स्टिच खतम हो रहा है वहीं से हम नीदल इंसर्ट करेंगे और इस्टिच के बीच में से निकालेंगे ऐसे फिर इस तरफ चोटा स्टिच लेंगे उतना ही फिर से छे बार तो अब हमने सारे में ही छे चे बार गुमाते हुए यह एकम्प्लीट करना है यहां पर हमने यह इस इक्स अगर आपको लगेगा कि फिल नहीं हो रहा है तो तो देखिए इस तरह से हमने यह चे पैटल बना ली और सेवंथ पैटल जो बनाएंगे यह यहां से ऐसे ऐसे कि वन तो रहां आपको इस से बाड़ा बनाना है तो अब जो है इसके बाहर से एक एक लया और अबना सकते हैं अगर कभी आपको इसी बाड़ा बनाना हो किसी प्रोजक्त एसी कोबढ़ा सकते हैं और जैसे हमने यह बनाया था इसे ही आप सकते हिरगे यहां पीछे से थाब के लेंगे यह टिरेंगे इस तरफ को अर यह वाला भी ऐसे ही बना लेंगे यह इतमी तेनों फ्लावर्स हमाρέ इस तरह से बन गए तरो उसिए नग rif is study a綠 ke cotton-foilẹ nos अब हम नेब दिले हैं तो यहां से स्टार्ट करेंगे जो यह हमारा corner है यह आवाला से नीडल निकाले तहँ से बहुत बहुत easy है पीछे दबल नॉट लगा होती है तीन बार हम लगा लेंगे ट्रिपल नॉट तक यह निकले न अब ऐसे यहां से निकालेंगे ऐसे इस तरफ से निकालेंगे यह जो हमने बीच में ली है एक स्टिच इसके बीच में से ऐसे फिर यहां से तो ऐसे हम पहले एक लीफ बना लेंगे हमने यह सेवन टाइम्स करना है साथ बार करना है क्योंकि हर बार हमने एक जैसी ही लीफ बनाना है यह तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच शे बार हो गया यह सिक्स टाइम्स हो गया और यह सेवन हब क्योंकि हमने इस वाले रोज के साथ जो है यहां पर दो छोटी और लीफ बनानी है तो उसके लिए इस तरफ हम फिर छोटा सा स्टिच लेंगे ऐसे और इसमें हमने पांच बार करना है 1 2 3 4 5 सब्सक्राइब तो इस निदल निकालेंगे और यह से यह यह थार्ड वाल ofनार algúnome देखिए इस तरेक्छन में तो उससे ही हम हम यहां इसे बनाएंगे 辉से और जितने हमने यहां पर यह फाइफ टाइम्स किया है तो यहां पर भी हम फाइफ टाइम्स ही बनाएंगे तो अब यह भी हम ऐसे ही बना लेंगे इस तरफ तो यह हमने इस तरफ बनाया अब यहां से निडल जो है वो निकालेंगे देखिए जो यह वाला है रोज इसकी हमने direction इस तरफ को की है तो इस तरफ को बनेगा यह देखिए ऐसे ही और इसमें भी हमने 5 बार 5 टाइम सी करना है एक हर यह किया हमने ऐसे फिर इस तरफ तो जैसे हमने यह बनाए था वैसे ही यह भी बना लेंगे तो यह साइड कंप्लीट करने के बाद अब हम अपने थ्रेट को जो है वो इस तरफ को लेकर आएंगे ऐसे और इसे हमने नीचे नीचे से लेकर आना है ताकि बेबी की जो फिंगर्स है वो बीच में उल्चेना इसलिए जो भी यान एंड्स ज्यादा लूस है उनको इस तरह स अब इस तरफ से हमने दिखिए यह जो हमने लीफ बना रहा है इसकी डिरेक्शन ऐसे ऊपर को है तो यह ऐसे बनेगा आप अब इसमें भी हम फाइव टाइम्स इस बना लेंगे तो सेम जैसे हमने वन टू थी बनाए वैसे यह भी बना लेंगे तो यह बनाने के बाद अब इसके नीचे से नीचे से नीडल निकालनी है लेकिन टच करते हुए निकालिएगा ताकि जो इसकी स्टेम है वह लगे कि इसी के साथ जुड़ी हुई है यह दिकिया अब यह हमने बीच में जो पॉइंट में यहां पर हमारा रिबन बना है तो हम यहां से इसे स्टेम स्टि इसे बैक साइड पे लेते हैं इसे स्टिच थोड़ा हम इसे बड़ा बनाएंगे क्योंकि इसे हमने जो है बाद में टाई ही करना है ऐसे तो इसे हम कॉर्णर तक ऐसे ही ले जाएंगे यहां पर एक चोटा स्टिच बनाएंगे ऐसे और इसे यहां निकाल लेंगे बीच वाले यहां चोटा स्टिच थी बनाएंगे ताकि पीछे से यह लॉट ना रहे लंबा धागा न रहे बच्चे की यहां से सीधा बनाते हुए हम इसे लेकर आएंगे देखिए इसमें इस तरह से बना है अगर हम चोटे-चोटे स्टिचिज लेंगे तो वह काफी घना हो जाएगा अब यह जो थर्ड वाला है यहां से हम निजल ऐसे निकालेंगे और इसे भी यहां तक लेकर आएंगे इस तरह से वन तूर त्री फोर को और कॉर्णर में इसे खतम कर देंगे और अब पीछे से इस धागे को हमने यहां से अब देखिए ऐसे फिनिश कर लेना है साथ में हम यह जो लॉंग लूप्स हैं जो यह लॉंग लॉंग हमारे इस तरह से गए हैं इनको हम ऐसे दबा देंगे इससे आयँ अब इस धागे को हहां से काट लेते हैं अब देखिए ए रिबन के लिए मैंने यह पर पर कलर लिया है तो देखिए फागा उंग हमने प्रफ्टे लेकर जोड़ना है 1, 2, 3, ज्यादा लूज भी नहीं रखेंगे और ज्यादा टाइप भी नहीं करेंगे यूँ तो ऐसे हमने ये नॉट से दगा ली अब हम यहां पर डेजी स्टिच बनाएंगे देखिए बॉब नाने के लिए छोटे-छोटे दो हमने ऐसे डेजी स्टिच लेने है वन इसी पॉइंट से फिर ऐसे नीचे को एक और ले लेंगे ऐसे टू अब इस तर्फ लेके आएंगे नीडल इस साइड पे और जैसे ये रिबंस जो एंड से बनाएंगे हम एक बार इस तरफ को बनाएंगे एक स्टिच और एक स्टिच थोड़ा जाता ऊपर को नहीं करेंगे हवा मेंने तो आइसे दिखाए देगा कि ऊपर को उड़ रहा है तो इसकी भी डिरेक्शन थोड़ी सी ऐसे नीचे की तरफ को करते हुए इसे यहां पर फिर से बैक साइड से फिनिश कर लेंगे तक करके और जितने भी यान एंड्स हैं उनको सिक्यूर करके फिर काट लेंगे क्यूंकि बैक साइड से आइंब्रोडरी इस तरह से दिखाए देगी और फ्रंट से हमारी इस तरह रैडी हो गई चलिए इसे अब जो है यूज करने के बाद देखते कैसी दिखाए देगी देखे इस तरह से हमारा यह बैबी बैक जो हो कम्प्लीट हो चुका है और आप च सकते हैं तो इसे जरूर आप ट्राइ कीजिएगा बहुत ही जल्दी होने वाली है यह इंब्रोइडरी मिलते हैं फिर एक और ने वीडियो के साथ तब तक जुड़े दिये चैनल से तिक्या